नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 30 दिसंबर। चले जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को। Bank of Baroda ने विभिन्न पदों के लिए आवेदन की मांग। Bank of Baroda ने Officer के पद पर भर्ती के लिए एक अधिसूचना जारी की है। इच्छुक उम्मीदवार 8 जनवरी 2021 को या उससे पहले निर्धारित प्रारूप के माध्यम से पदों पर आवेदन कर सकते हैं। लगभग बत्तीस रिक्तियों को अधिसूचित किया गया है, जिसमें से 27 रिक्तियां Specialist Officer पद के लिए है और 5 फायर Officer के लिए है। आवेदन केवल ऑनलाइन मोड से भरे जा सकते हैं। शुल्क भुगतान के लिए अंतिम तारीख से पहले या उससे पहले बैंक द्वारा ऑनलाइन मोड के माध्यम से शुल्क के भुगतान के बाद पंजीकरण प्रक्रिया पूरी हो जाती है। आवेदन को पूरा करने से पहले पात्रता मानदंडों के बारे में पता होना महत्वपूर्ण है। ऑनलाइन टेस्ट में प्रवेश यदि कोई या बाद की चयन प्रक्रिया दस्तावेज के सत्यापन के बिना विशुद्ध रूप से अंतिम होगी। बिहार के 20 आईपीएस अफसरों को मिली नई जिम्मेदारी। बिहार के 20 IAS अफसरों को मिली नई जिम्मेदारी। बिहार सरकार ने 20 IAS अफसरों को नई जगह पर पदस्थापित किया है। इस संबंध में सामान्य प्रशासन विभाग ने अधिसूचना पहले ही जारी कर दी है, जिसके बाद Arun Kumar को बिहार तकनीकी सेवा आयोग के सचिव के पद पर पदस्थापित कर दिया गया है। राम अनुग्रह नारायण सिंह को संयुक्त सचिव राज्यपाल सचिवालय, ओम प्रकाश पाल को सचिव बिहार राज्य कर्मचारी चयन आयोग, जयशंकर प्रसाद को संयुक्त सचिव सामान्य प्रशासन विभाग, श्रीमती निवेदिता रॉय को उपनिदेशक प्रशासन कृषि विभाग के पद पर पदस्थापित किया गया है, जिसकी पूरी सूची सरकार की तरफ से जारी कर दी गई है। Bhojpur जिले के जगदीशपुर किला में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। यह किला भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सिपाही और महानायक बाबू वीर कुंवर सिंह का था। इस किले को वीर कुंवर सिंह किला भी कहते हैं। वीर कुंवर सिंह का जन्म 1777 में बिहार के Bhojpur जिले के जगदीशपुर गांव में हुआ था। यह किला काफी लंबे समय से पुरातात्विक विभाग के सर्वेक्षण में है। पुरातात्विक विभाग के द्वारा ही इस किले के पास एक वीर कुंवर सिंह संग्रहालय बनाया गया, जिसे 2018 में जनता को समर्पित कर दिया गया। आप वहां कुंवर सिंह की स्मृति के साथ ही 19वीं सदी के अस्त्र शस्त्र को भी देख सकते हैं। अगर आप जगदीशपुर जाना चाहते हैं तो आप कोशिश कीजिए कि आप 23 अप्रैल को वहां जाएं, क्योंकि उस दिन वहां बड़े ही व्यापक स्तर पर विजयोत्सव मनाया जाता है। कोहरे के कारण पटना पहुंचने वाली कई विमानें लेट। राजधानी में एयरपोर्ट पर लगातार कोहरे का असर देखने को मिल रहा है। कोहरे के कारण ही Patna Airport पर विमानों के परिचालन में देरी हो रही है। सुबह के समय रनवे पर विजिबिलिटी कम होने की वजह से विमान के परिचालन में परेशानी हो रही है और यही कारण है कि मंगलवार को सुबह के समय आने वाले विमान विलंब से पहुंची। इतना ही नहीं, दिल्ली से आने वाले विमान भी दो घंटे से ज्यादा देरी से Patna Airport पर पहुंची है। वहीं अहमदाबाद और बेंगलुरु से आने वाली विमान दो घंटे से ज्यादा लेट से पटना पहुंची थी। आपको बता दें, राज्य में बढ़ते ठंड के कारण सुबह और देर शाम को विजिबिलिटी काफी कम देखने को मिल रही है और इसका सीधा असर विमान परिचालन पर भी देखने को मिल रहा है। और यही कारण है कि Patna Airport से अन्य शहरों को जाने वाले विमान की उड़ान जो है वो लेट हो रही है।
स्टूडेंट साथी The Online Kitabwale ने किया YouTube Playstore पर अपना ऐप लॉन्च। अब ऐप हर तरह के कॉम्पिटिटिव, नॉन कॉम्पिटिटिव किताबें और नॉवेल्स एक ही प्लेटफॉर्म पर। अब किसी भी प्रकार के पुस्तक को आप घर बैठे मंगवा सकेंगे और वो भी बेहद आसानी से। The Online Kitabwale Bihar के दो दोस्तों ने मिलकर शुरू किया है और पूरे भारत से छात्र और रीडर्स इनके प्लेटफॉर्म से जुड़ रहे हैं। इनका उद्देश्य बिहार तथा बाहर के छात्रों को उनके ज़रूरत की किताबें मुहैया कराना है। ऐप के अलावा आप इनसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। इस ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जहां से आप इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। पूजा स्पेशल ट्रेन का परिचालन अब होगा फरवरी तक। फेस्टिवल सीजन के दौरान बिहार में नई ट्रेन का संचालन शुरू किया गया था, जिसे फरवरी तक चलाए जाने का फैसला लिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार यात्रियों की सुरक्षा और सुविधा को ध्यान में रखते हुए यह निर्णय लिया गया है कि पूजा स्पेशल ट्रेनों का परिचालन अभी बंद नहीं किया जाएगा। जानकारी के मुताबिक इन गाड़ियों का ठहराव और समय पूर्ववत रहेगा। सभी को आरक्षित श्रेणी में होंगे और यात्रा करने वाले यात्रियों को कोविड 19 के नियमों का पालन करना होगा। पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी राजेश कुमार ने इस बात की जानकारी दी है और बताया है कि आठ जोड़ी पूजा स्पेशल ट्रेनों के परिचालन अभी से यात्रियों की मांग को देखते हुए विस्तार किए गए हैं। बिहार में कोरोना के मिले 600 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 622 मामले सामने आए हैं, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर दो लाख इक्यावन हजार नौ सौ छब्बीस पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित टॉप तीन जिलों की बात करें तो राजधानी पटना में दो सौ इकतालीस नए मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही Aurangabad में सैंतालीस तो वहीं muzaffarpur में छियालीस मामले सामने आए हैं। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे आचार्य शिवपूजन सहाय की। शिवपूजन सहाय का जन्म 9 अगस्त अठारह सौ तिरानवे को Bhojpur जिले के उनवास गांव में एक मध्यम वर्ग के कायस्थ भूमि के मालिक परिवार में हुआ था। उनका बचपन का नाम भोलानाथ था। आचार्य शिवपूजन सहाय एक प्रख्यात हिंदी उपन्यासकार, संपादक और गद्य लेखक थे। उनके अपने कामों को परिषद द्वारा शिवपूजन रचनावली के चार संस्करणों में संकलित और प्रकाशित किया गया था। बाद में उनके संपूर्ण कार्यों को उनके पुत्र मंगल मूर्ति ने दस संस्करणों में शिवपूजन सहाय साहित्य के रूप में संपादित और प्रकाशित किया। उन्हें कई स्मारक ग्रंथ के संपादन के लिए उन्नीस सौ साठ में पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। कृषि कानून पर बिहार में शुरू हुआ बवाल। कृषि कानून के खिलाफ किसानों के आंदोलन की आंच दिल्ली से बिहार तक आ पहुंची है। बीते दिन भी हजारों की संख्या में लोगों ने राज्यपाल आवास की तरफ मार्च निकाला। प्रदर्शनकारियों ने इस दौरान केंद्र के लिए तीन नए कृषि कानून को काले कानून का नाम दे दिया है और इन्हें वापस लेने की मांग की है। समाचार एजेंसी के मुताबिक राजधानी पटना में दोपहर करीब एक बजे अखिल भारतीय किसान संघर्ष समन्वय समिति और वाम संगठनों ने यह मार्च निकाला था। हालांकि राजभवन की तरफ से मार्च के मद्देनजर पुलिस बल तैनात कर दी गई थी, जबकि सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए थे। हालांकि प्रदर्शनकारी और पुलिस के बीच नोकझोंक भी देखी गई, जिसके बाद पुलिस को प्रदर्शनकारियों पर बल का प्रयोग भी करना पड़ा।
अब मोबाइल की तरह ही रिचार्ज होंगे वाहन प्रदूषण जांच केंद्र। मोबाइल की तरह ही अब वाहन प्रदूषण जांच केंद्र को भी प्रीपेड रिचार्ज किया जा सकेगा। इसके लिए परिवहन विभाग ने एनआईसी की मदद से प्रीपेड मॉड्यूल विकसित करने का फैसला लिया है, जिसके तहत कोई भी लाइसेंसधारी वाहन प्रदूषण जांच केंद्र संचालक एडवांस में रिचार्ज कराकर ऑनलाइन वाहन प्रदूषण जांच सर्टिफिकेट जारी कर सकते हैं। जांच के बाद सर्टिफिकेट जारी करते ही केंद्र संचालक के खाते से सरकारी राजस्व का पैसा कट जाएगा और सीधे सरकार के खाते में चला जाएगा। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि 1 जनवरी 2021 से राज्य में संचालित एवं नए खुलने वाले वाहन प्रदूषण जांच केंद्र प्रीपेड मॉडल पर ही काम करेगा। इस व्यवस्था को सुनिश्चित कराने के लिए सभी जिला परिवहन पदाधिकारी को निर्देश दिया गया है कि सभी वाहन प्रदूषण जांच केंद्र 31 दिसंबर 2020 तक इस मॉडल के तहत रिचार्ज करवा सकेंगे। जिद पर अड़े डॉक्टर। स्वास्थ्य मंत्री और प्रधान सचिव से मौखिक आश्वासन मिलने के बावजूद जूनियर डॉक्टरों की हड़ताल पर कोई असर नहीं पड़ा है। उनके तमाम तरह के आश्वासन और आग्रह के बाद भी जूनियर डॉक्टर अपनी जिद पर अड़े नजर आ रहे हैं और बिना लिखित आश्वासन के काम पर लौटने से साफ मना कर चुके हैं। मरीजों की परेशानी को देखते हुए स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे के आवास पर जूनियर डॉक्टरों के प्रतिनिधियों की बात प्रधान सचिव से फोन पर हुई। इस अवसर पर पीएमसीएच के अधीक्षक और प्राचार्य डॉक्टर बीपी चौधरी भी मौजूद थे। उनकी मौजूदगी में प्रधान सचिव ने जूनियर डॉक्टरों को काम पर लौटने का आग्रह किया और यह भी कहा कि अगले कुछ दिनों में उनकी मांगों को पूरा करने का प्रयास किया जाएगा। बिहार में स्कूल खोलने से पहले शिक्षा विभाग ने जारी किया आदेश। बिहार में नौवीं से बारहवीं तक के सरकारी स्कूल के छत्तीस लाख बासठ हजार छात्रों को ध्यान में रखते हुए शिक्षा विभाग ने आदेश जारी करते हुए सभी छात्रों को दो दो मास्क मुफ्त मुहैया करवाने का फैसला सुनाया है। इसको लेकर शिक्षा विभाग ने आदेश जारी किया है। यह मास्क जीविका के माध्यम से इकतीस दिसंबर तक सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी के कार्यालय में उपलब्ध करा दिए जाएंगे। इसके बाद स्कूलों के प्रधानाध्यापकों को मास्क भी दे दिया जाएगा। मास्क कैसे होंगे जिन्हें धोकर इस्तेमाल किया जा सकेगा। गौर करने की बात यह है कि 4 जनवरी से 9वीं से 12वीं तक की कक्षाएं शुरू होने का निर्णय लिया गया है। इस दौरान एक दिन में कक्षा के 50% छात्र स्कूल आएंगे, 50% छात्र दूसरे दिन आएंगे। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने वालों के लिए जारी की गई अच्छी खबर। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने वालों के लिए अच्छी खबर साझा की गई है। पासपोर्ट की तर्ज पर नए साल में लाइसेंस बनाने वाले भी अपनी मर्जी के अनुसार टाइम स्लॉट का चयन कर सकेंगे। परिवहन विभाग ने पटना सहित कुछ एक जिलों में इसका ट्रायल शुरू कर दिया है। जल्द ही पूरे राज्य में यह व्यवस्था लागू की जाएगी। मौजूदा व्यवस्था में ड्राइविंग लाइसेंस बनाने वालों को किस दिन ड्राइविंग की परीक्षा देनी है, इसका समय और दिन परिवहन विभाग की तरफ से दे दिया जाता है। ऐसे में अगर किसी को उस दिन काम आ जाए तो भी लोगों को मजबूरी में ड्राइविंग की परीक्षा देने के लिए बाध्य होना पड़ता है। हालांकि विभाग ने तय किया है कि जिस तरह से पासपोर्ट बनाने के लिए लोग अपनी सुविधा के अनुसार समय और दिन का चयन करते हैं, उसी तरह ड्राइविंग लाइसेंस बनाने के लिए भी वही सुविधा दी जाएगी।
कोविड 19 टीकाकरण के लिए विद्यालय और पंचायत भवन में बनेंगे बूथ। राज्य स्वास्थ्य समिति के निर्देश पर कैमूर सीएस डॉक्टर Arun Kumar तिवारी ने सभी चिकित्सा केंद्रों के प्रभारी का टीकाकरण के लिए ट्रांसपोर्ट गठन करने का निर्देश जारी किया है। राज्य स्वास्थ्य समिति के जिला से लेकर प्रखंड तक सरकारी स्कूल, पंचायत भवन, सामुदायिक भवनों, नगर पालिका भवन को वैक्सीनेशन बूथ बनाने का भी फैसला किया है। इसके साथ ही यह भी निर्देश दिया गया है कि आउटरीच में टीकाकरण के लिए आवश्यकता पड़ने पर टेंट लगाकर अस्थायी टीकाकरण बूथ बनाया जाएगा। टीकाकरण स्थल का चयन पहले से ही किया जाएगा और टीकाकरण दल को सूचित किया जाएगा। पहले चरण में निजी और सरकारी स्वास्थ्य कर्मियों को टीका लगाया जाएगा। इसके लिए गाइडलाइन जारी कर दी गई है। बिहार के आधा दर्जन शहरों को मिला नगर पंचायत का दर्जा। बिहार के आधा दर्जन शहरों को राज्य मंत्री परिषद की बैठक में नगर पंचायत का दर्जा दे दिया गया है। nalanda के पावापुरी और सिलाव, गोपालगंज के हथुआ, बांका के बंसी, samastipur के सिंघिया और madhubani के बेनीपट्टी को नगर पंचायत का दर्जा दे दिया गया है। आपको बता दें, बिहार में शहरीकरण को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने यह कदम उठाया है। इससे पहले मुख्यमंत्री Nitish Kumar की अध्यक्षता में कैबिनेट की विशेष बैठक का आयोजन करवाया गया था, जिसमें नगर निकायों के गठन और पुनर्गठन को मंजूरी दे दी गई थी, जिसके परिणाम स्वरूप कैबिनेट ने राज्य में 103 नई नगर पंचायत और 8 नए नगर परिषद क्षेत्रों के गठन की स्वीकृति दी है। नीतीश कैबिनेट की बैठक में कई एजेंडों पर लगाई गई मुहर। पटना में नीतीश कैबिनेट की बैठक बीते दिन खत्म हो गई। नीतीश कैबिनेट ने बीते दिन छठे वेतन आयोग को एक बार फिर से एक्सटेंशन दे दिया है। छठे वेतन आयोग की अवधि को बढ़ाते हुए 23 मार्च 2021 तक कर दिया गया है। पहले ही वित्त आयोग को विस्तार दिया जा चुका है। इसके साथ ही नीतीश सरकार ने बिहार नगर पालिका अधिनियम 2020 के तहत नए नगर पंचायत के गठन के लिए नए अधिनियम पर मुहर लगा दी है। साथ ही साथ उच्च न्यायालय सेवा नियमावली 2020 का गठन भी किया है। इतना ही नहीं, राज्य के अंदर बालू घाटों की बंदोबस्ती को भी कैबिनेट विस्तार दिया गया है। बालू घाटों की बंदोबस्ती को 31 मार्च 2021 तक के लिए विस्तार दे दिया गया है। 31 दिसंबर को ही बंदोबस्ती खत्म हो रही थी। इसके साथ ही बिहार में स्टाम्प शुल्क नियमावली 2020 को भी स्वीकृति दे दी गई है। स्वयं के जरिए यूजीसी के अठहत्तर और पीजी के छिहत्तर पाठ्यक्रम में होगा एडमिशन। यूजीसी ने इसके तहत जनवरी महीने में नामांकन के लिए स्नातक स्तर के अठहत्तर और स्नातकोत्तर स्तर के छियालीस पाठ्यक्रम को मंजूरी दे दी है। विश्वविद्यालय और कॉलेज में नामांकन लेने वाले छात्र इन पाठ्यक्रम में नामांकन ले सकते हैं। यूजीसी ने बिहार के साथ विश्वविद्यालय के कोऑर्डिनेटर के नाम को भी साझा किया है, जिसमें पटना विश्वविद्यालय, बीएन मंडल विश्वविद्यालय, ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय, चाणक्य नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी, जयप्रकाश विश्वविद्यालय, central university of south Bihar and Mahatma Gandhi central university का नाम शामिल है। जदयू के तल्ख तेवर के बाद बिहार भाजपा बैकफुट पर। बिहार एनडीए में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar दूसरी बार खुलकर भाजपा पर सवाल उठाते भी देखे गए थे। इसके बाद अब यह साफ हो गया है कि एनडीए में भी भारी अंतर्विरोध है। जदयू नेताओं के आक्रामक रुख के बाद भाजपा नेता अब Nitish Kumar को ही सब कुछ बताने में जुट गए हैं। भाजपा जदयू के बीच बातचीत भले ही बंद हो, लेकिन भाजपा के नेता Nitish Kumar को अपना गार्जियन बता रहे हैं। आपको बता दें, मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने पहली बार मीडिया में आकर यह कह दिया था कि भाजपा की वजह से मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हो रहा है।
इसके बाद दो दिन पहले ही जदयू कार्यकारिणी की मीटिंग में Nitish Kumar ने भाजपा पर बड़ा निशाना साधा था। कांग्रेस ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar को भाजपा के हाथ की कठपुतली बनने की कही बात। एक दौर था जब Nitish Kumar को प्रधानमंत्री पद का दावेदार माना जाता था, लेकिन नरेंद्र मोदी ने उन्हें पटखनी दे दिया और उसके बाद से सियासी उठापटक का दौर बिहार में चलता रहा। सालों की दुश्मनी दोस्ती में बदल गई। लालू और नीतीश एक दूसरे से मिलजुल गए। फिर से अरुणाचल प्रदेश की सियासी तपिश बिहार की राजनीति को गर्म कर रही है। विपक्ष के अरमान जिसे जगने लगे हैं। इसको लेकर कांग्रेस नेता अखिलेश सिंह ने अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि नए साल में हमें उम्मीद करते हैं कि नई सरकार बनेगी। भाजपा ने जिस तरह से उन्हें कठपुतली बनाकर रखा है, निश्चित रूप से नीतीश जी को कोई निर्णय करना चाहिए। नीतीश जी में जो पहले साहस था, भगवान करे उन्हें फिर से वो साहस दे। नीतीश को पीएम बनाने का मिला ऑफर। बिहार की राजनीति दिन प्रतिदिन गर्म होती जा रही है। बिहार में विधानसभा चुनाव के बाद नई सरकार के गठन का काम हो चुका है, लेकिन जीत के करीब जाकर शिकस्त पाने वाली राजद अभी भी सरकार बनाने की उम्मीद में लगी हुई है। राजद की तरफ से एक बार फिर से मुख्यमंत्री Nitish Kumar को हाथ मिलाने का ऑफर दिया गया है, जिसके बाद सियासत एक बार फिर से शुरू हो गई है। राजद के वरिष्ठ नेता उदय नारायण चौधरी ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar को यह ऑफर देते हुए कहा है कि Nitish Kumar कहते थे मिट्टी में मिल जाएंगे लेकिन कभी भाजपा में नहीं जाएंगे। आज वही भाजपा उन्हें मिट्टी में मिलाने में लगी हुई है। ऐसे में उन्हें महागठबंधन में वापस आ जाना चाहिए और तेजस्वी को मुख्यमंत्री बना देना चाहिए और खुद पीएम कैंडिडेट बने, हम लोग उनका साथ देंगे। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से अहम मानी जाती है। स्वतंत्रता सेनानी सुभाष चंद्र बोस ने 1943 में पोर्ट ब्लेयर में भारत की आजादी का झंडा आज के दिन लहराया था। भारत ने उन्नीस सौ उनचास में चीन को मान्यता आज के दिन थी, थी। सूर्य शेख गांगुली ने 2008 में छियालीसवें राष्ट्रीय एक शतरंज चैंपियनशिप का खिताब आज के दिन दिया था। भारत के युवा बैडमिंटन खिलाड़ी सौरभ वर्मा का उन्नीस सौ बानवे में जन्म आज के दिन हुआ था। भारत के प्रसिद्ध राजनीतिक विश्लेषक, वरिष्ठ पत्रकार और हिंदी प्रेमी वेद प्रताप वैदिक का 1944 में जन्म आज के दिन हुआ था। जाने माने वैज्ञानिक विक्रम साराभाई का उन्नीस सौ इकहत्तर में उन्होंने दुनिया को आज के दिन अलविदा कहा था। अश्विन ने बनाया अनोखा रिकॉर्ड। मेलबर्न टेस्ट के चौथे दिन मंगलवार को ऑस्ट्रेलिया के जोश हेजलवुड का विकेट लेने के साथ ही भारत के गेंदबाज रविचंद्रन अश्विन ने एक शानदार रिकॉर्ड अपने नाम दर्ज किया है। वो लेफ्ट हैंडर बल्लेबाजों का शिकार करने के मामले में सबसे आगे निकल गए हैं। अश्विन ने चौथे दिन विस्तारित पहले सत्र के अंतिम ओवर की पहली गेंद पर हेजलवुड को बोल्ड कर दिया। यह टेस्ट मैच में उनका तीन सौ पचहत्तरवां विकेट है। जब वुड को लगा कि गेंद टप्पा खाने के बाद स्पिन होकर बाहर निकल जाएगी, इसलिए उन्होंने उसे छोड़ दिया, लेकिन गेंद ने उनका ऑफ स्टंप ही उड़ा दिया। फ्लिपकार्ट पर शुरू हुआ ईयर एंड सेल। फ्लिपकार्ट पर ईयर एंड सेल की शुरुआत हो चुकी है। इसको लेकर 30 दिसंबर तक ये जारी रहने वाली है, यानी कि आज आपके पास आखिरी मौका है। तीन दिन तक चलने वाले इस सेल में स्मार्टफोन पर भारी डिस्काउंट देखने को मिला। सैमसंग, ओप्पो, वीवो, एप्पल और शाओमी जैसे ब्रांड्स के मोबाइल पर डिस्काउंट देखने को मिला। सेल के दौरान अगर आप आईसीआईसीआई बैंक क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करते आपको दस फीसदी का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। साथ ही ग्राहक एक्सचेंज ऑफर का भी लाभ ले सकते हैं। और अगर आप यह फ़ोन लेना चाहते हैं या फिर अगर आप ईएमआई पर फ़ोन लेना चाहते हैं तो इसका भी ऑप्शन रखा गया है। फ्लिपकार्ट की तरफ से किस फ़ोन को कितने दाम में बेचा जाएगा, कंपनी ने पहले इसका खुलासा कर दिया था। इसके साथ ही इस सेल में और भी कई सारे ऑफर्स मुहैया करवाए गए हैं। अनीता हसनंदानी ने मोको किनी में फोटो सोशल मीडिया पर किया शेयर। अभिनेत्री अनीता हसनंदानी ने अक्टूबर महीने में प्रेगनेंसी को लेकर खुलासा किया था। उन्होंने बताया था कि वो जल्द ही मां बनने वाली है। अनीता सोशल मीडिया पर लगातार इसको लेकर पोस्ट भी करती रही हैं। कभी बेबी बम्प फ्लॉन्ट करते हुए वीडियो तो कभी baby shower party celebration photos को शेयर करती रहती हैं। प्रेगनेंसी जर्नी के हिसाब वो अपने फैंस को बराबर दे रही हैं। हाल ही में अनीता ने खुद की ब्लैक मोनोकनी में तस्वीर शेयर की है, जिसमें वो अपना बेबी बम्प फ्लॉन्ट करती नजर आ रही हैं। अनीता हसनंदानी ने फोटो शेयर करते हुए लिखा है कि सभी गलत समझते हैं कि हम महिलाएं असली हीरोज होती हैं, खत्म कहानी। अनीता हसनंदानी ने स्लीव्स वाले ब्लैक मोनोकनी पहनी हुई है। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव उनतीस दिसंबर को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम उनचास हजार दो सौ बीस रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम पचास हजार दो सौ बीस रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो अड़सठ हजार दो सौ रुपए था। इसके अलावा राजधानी पटना में पेट्रोल की कीमत छियासी दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर थी। वहीं डीजल उनासी दशमलव एक शून्य रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रोहित कुमार, सिकेंद्र कुमार यादव, संजय प्रसाद, लखन कुमार, रोशन पटेल, शंकर पटेल, ओमकार सिंह, प्रकाश प्रजापति, शरद कुमार, असलम राज, कौशल कुमार क्रोश, आशीष कुमार चौहान, राकेश कुमार, प्रियांशु कुमारी। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार बिहार में सड़कों पर उतरे जूनियर डॉक्टरों की मांग को सरकार को माननी चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।